आप सभी को रामो का नमस्कार। ज्योमेट्री के इस लेसन में आपका हार्दिक स्वागत है। चलिए शुरुआत करते हैं, देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चंस हमारे सामने हैं। देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि एक ट्रेपेजियम दिया हुआ है, इसमें डायगोनल्स जो है पॉइंट ओ पे इंटरसेक्ट करते हैं और जो रेशियो है length of the one of the diagonals from one vertex of the trapezium to the point O to its entire length is two ratio five. Find the ratio of the parallel sides, smaller side to the larger side. देखिए पहले समझते हैं क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन कुछ ऐसा कह रहा है कि आपको एक ट्रेपेजियम दिया हुआ है। लेट्स से मैंने कहा कि ये ए बी सी डी मेरा ट्रेपेजियम है और इसमें कह रहा है कि जो इसके डायगोनल है यानी विकर्ण है, तो ये डायगोनल किस पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं, इस पॉइंट को बोला गया है ओ, ओ पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं। अब कह रहा है जो रेशियो है length of one of the diagonal from one vertex to the point O, मतलब ये कह रहे हैं कि आप एक डायगोनल पकड़ो ऐसे यहाँ से, ठीक है, और इसका ओ तक आओ और फिर कह रहा है to its entire length is two ratio five. Okay, तो अगर मैं यहाँ पर लिखूं कुल मिला के तो ये कह रहा है कि जो डी ओ है तुम्हारा उसका रेशियो बी डी या डी बी से आपका टू रेशियो फाइव दिया हुआ है, right, that is what I can understand from it. तो आप कहोगे ये अगर टू है और ट्रेपेजियम में ये बहुत ही सिंपल होता है, अगर आप इस स्ट्रक्चर को ध्यान से देखें तो कुछ ये वाला स्ट्रक्चर बनता है, यहाँ पर ये साइड्स आपका पैरेलल होता है आपस में, तो आपको पता होता है कि ये दोनों सिमिलर होते हैं ट्राइंगल्स, और सिमिलरिटी में ये होता है कि यही साइड इसी को करस्पॉन्ड करता है, ये करस्पॉन्डिंग साइड्स होते हैं। तो अगर आपको B D O ratio B D दिया हुआ है तो इसको मैं ऐसे भी डिफाइन कर सकता हूँ कि सिंपली अगर टू है पूरा फाइव है तो ये टू रेशियो थ्री बन गया, राइट, टू रेशियो थ्री बन गया। अब अगर ये टू रेशियो थ्री जो मैं दिखा रहा हूँ आपको ये करस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो है, तो यही हमेशा करस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो रहेगा। आप जरा ग्रीन कलर से देखना, यहाँ पर ये जो पैरेलल साइड यहाँ पर है और यहाँ पर ये पैरेलल साइड्स है, राइट, क्योंकि ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हैं, तो ये दोनों करस्पॉन्डिंग साइड हुए ग्रीन वाले, इनका रेशियो क्या होगा, छोटे से बड़ा, तो डेफिनेटली छोटे से बड़ा क्या हो जाएगा, टू रेशियो थ्री ये भी हो जाएगा, ठीक है। आसान सवाल था, कुछ भी मुश्किल नहीं था, वेरी इजी। अब देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है यानी समांतर चतुर्भुज है जिसमें एंगल बी कह रहा है सेवेंटी डिग्री है, तो बताना है find the number of points X in the plane of the parallelogram such that it is equidistant from its vertices. ठीक है, अब देखो जरा इत्मीनान से अंडरस्टैंड करते हैं, कह रहा है कि एक पैरेललोग्राम बना लो और इस पैरेललोग्राम में ना आपको क्या करना है, कह रहा है कि ये एंगल आपका सत्तर डिग्री यानी सेवेंटी डिग्री है। लेट्स से मैं कहता हूँ ए बी सी डी लिख दिया, ये एंगल सेवेंटी है तो आपको पता है ये भी सेवेंटी होगा, ये आपका हंड्रेड टेन होगा, ये हंड्रेड टेन होगा, ये सब बस आपके ज्ञान के लिए लिख दिया, कोई की ज़रूरत नहीं है। आपको एक ऐसा पॉइंट एक्स पता करना है जो चारों कोनों से, बराबर दूरी पे हो। समझ रहे हो आप, चारों कोनों से बराबर दूरी पे हो। अब देखिए अगर यही स्क्वायर होता तो स्क्वायर में आप बता सकते हो कोई ऐसा पॉइंट जो चारों कोनों से बराबर दूरी पे हो? आप कहोगे वो पॉइंट होता है यहाँ पर मिड पॉइंट। अगर ऐसा करो आप स्क्वायर ले लो और यहाँ पर ये वाला जो डायगोनल का इंटरसेक्शन पॉइंट होता है ये चारों कोनों से बराबर दूरी पे होता है। कब कब अगर हम बात करते हैं स्क्वायर की, वहाँ होता है, राइट, बराबर दूरी पे होता है। लेकिन अगर पैरेललोग्राम में आप जाओगे और पैरेललोग्राम में ऐसा पॉइंट खोजने लगोगे तो भी नहीं मिलने वाला है। आपको पता है यहाँ पर जो है पॉइंट अगर आप लेते हो तो ठीक है, डायगोनल बाइसेक्ट होते हैं, ये बात अच्छी बात है, बट डायगोनल बाइसेक्ट होते हैं पर दोनों डायगोनल की लेंथ खुद बराबर नहीं होती है। स्क्वायर में बेनिफिट क्या होता है कि पॉइंट जो यहाँ पर आप लेते हो डायगोनल का बाइसेक्शन, तो वहाँ पर डायगोनल से इक्वल लेंथ के होते हैं, तो इक्वल लेंथ के होते हैं तो वो दूरी बराबर हो जाती है। यहाँ डायगोनल की अलग अलग अपनी लेंथ है, तो अपनी अलग अलग लेंथ है, तो यहाँ पर ये दूरी इसके बराबर है ही नहीं है। कोई भी पॉइंट और ले लो आप, जरा थोड़ा ऊपर जाओगे, ऊपर जाओगे, जैसे ही किन्हीं दो को बराबर करोगे तीसरा और चौथा नाराज हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको अंडरस्टैंड करना है कि इस तरह से ऐसा कोई पॉइंट आपको नहीं मिलने वाला है अगर पैरेललोग्राम आपने लिया है जो चारों शीर्षों से बराबर दूरी पे हो, इक्विडिस्टेंट आपको वो पॉइंट विद इन इसके मिलने वाला हो, राइट। ये आपको कहीं ना कहीं अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है। आप एक तरीके से आप इसको और थोड़ा सोच सकते थे, मैं बताता हूँ आपको कैसे। आप ऐसे सोच सकते हो कि देखो आपको ये पता है कि भाई अगर ट्रायंगल का मसला होता, अगर ट्रायंगल का मसला होता, अच्छा एक चीज़ बताओ आप कि बराबर कोनों से दूरी का मतलब क्या है, मैं आपको समझाता हूँ। लेट से मैं आपसे कहता हूँ कि कोई थ्री पॉइंट्स हैं, अगर मेरे पास कोई भी तीन पॉइंट हैं लेट से कभी भी किसी प्लेन में दिए हैं, तो इनसे ड्रॉ होने वाला केवल एक ही सर्कल आप ड्रॉ कर सकते हो जो इन तीनों पॉइंट से पास करता हो। You can not make N circles. अगर तीन नॉन कोलिनियर पॉइंट हैं जो एक ही लाइन में नहीं है, अगर एक ही लाइन में नहीं है वो पॉइंट, तो थ्री डिस्टिंक्ट पॉइंट से आप केवल एक ही सर्कल ड्रॉ कर सकते हो। अब मैंने कहा यहाँ लेट से ये दोनों पॉइंट हैं, ये तीनों पॉइंट हैं, और इस ट्राइंगल को देखो कि मैंने कहा ए सी डी से पास होने वाला मेरे को एक ट्राइंगल खोजना है। ए सी डी से पास होने वाला अगर आप एक ट्राइंगल खोजते हो तो बेसिकली आप कहोगे कि एक परपेंडिकुलर बाइसेक्टर लेंगे, इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर लेंगे, इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर लेंगे, इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर लेंगे, और जहां वो तीनों मिलेंगे, जहां वो तीनों मिलेंगे वहां से आप सर्कल खींच लोगे, राइट। अब देखिए एक बहुत इत्मीनान से आपको बात समझनी है जो काफ़ी इंटरेस्टिंग हो जाती है और आपको समझ में आ जाएगा कि क्यों ऐसा पॉइंट आपको नहीं मिलेगा। सरकम सेंटर से ये तीनों पॉइंट बराबर दूरी पे होंगे, ये ध्यान से देखना, ये तीनों बराबर दूरी पे होंगे। अगर मैं एक सरकम सेंटर खोज ले जाऊं किस ट्रायंगल का, ट्रायंगल एडीसी का, तो ये तीनों उससे बराबर दूरी पे होंगे। लेकिन इत्मीनान से देखना ये सरकम सेंटर कैसे मिला होगा, एंगल, ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर इसका, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर इसका, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर इसका, तीनों के इंटरसेक्शन से मुझे सरकम सेंटर मिला होगा।
आप जरा मुझे बताओ कि अगर इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ये वाली लाइन है, ये वाली लाइन है, आप खुद देखो नीचे वाली लाइन अगर पैरेललोग्राम है, ये एंगल 70 डिग्री है, तो ये लाइन की लेंथ तो पैरेललोग्राम में बराबर हो जाएगी, लेकिन ये थोड़ा पीछे शिफ्टेड होगा। अगर ये थोड़ा पीछे शिफ्टेड होगा तो इसका जो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होगा वो थोड़ा और लेफ्ट में हो जाएगा, और थोड़ा और लेफ्ट में अगर हो गया तो ये लाइन परपेंडिकुलर इसके पैरेलल हो जाएगी और ये लाइन कहीं और सरकम सेंटर आपको देगी। मैंने क्या कहा कि नीचे वाला जो ट्रायंगल है, अब हमें चाहिए कि जो ए सी और बी से पास होने वाला एक सर्कल मुझे मिले, तो वो सरकम सेंटर कहीं और होगा, वो सरकम सेंटर कहीं और होगा, ये आपको समझना है। इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर आप लोगे, इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर आप लोगे तो, तो ये लाइन तो यही होगी, राइट, इसमें कोई शंका नहीं है। इवन इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर यही लाइन देगा, लेकिन मेरे को देखो वो पॉइंट डिफरेंट मिल रहा है कि नहीं। अब दोनों सर्कल के डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट मिल गए तो दो सर्कल अलग अलग हो गए। एक ही सर्कल अगर मुझे ऐसा मिलता कि जो चारों कोनों से पास हो रहा होता तो उसी का जो सेंटर होता, उसी का जो सेंटर होता वही मैं कह देता वही वो पॉइंट है जो चारों के शीर्षों से बराबर दूरी पे है। ऐसा यहाँ नहीं होने वाला, इसलिए ऐसा कोई पॉइंट हमें नहीं मिलेगा। लॉजिकली जो समझाया है इसको एनालाइज करके समझने की कोशिश करना, ठीक है, ताकि गलती ना हो तुमसे। ये क्वेश्चन देखिए कह रहा है Quadrilateral दिया है एबीसीडी, जिसमें ए बी आपको 15 दिया है, बी सी आपको 20 दिया है, ए डी आपको 7 दिया हुआ है, और कह रहा है ए बी सी आपका ए डी सी के बराबर है जो कि 90 डिग्री है, ये वाला एंगल इसके बराबर है जो कि 90 डिग्री है। आपको सी डी की लेंथ निकालनी है, सी डी की लेंथ निकालनी है। देखो ये 15 है, ये 20 है, ये राइट एंगल है, आप कहोगे ये है मेरा फाइव इंटू थ्री, ये है मेरा फाइव इंटू फोर, ये होगा मेरा फाइव इंटू फाइव, तो ये वैल्यू कितनी हो गई 25। अब देखो ये राइट एंगल ट्रायंगल को इत्मीनान से देखना, ये 90 डिग्री है, ये 25 है, ये 7 है, 25 7 और 24 ये आपके राइट एंगल बनाते हैं, ठीक है। ये भी पाइथागोरियन ट्रिपलेट होता है, 7 24 25, 7 24 25 अगर पाइथागोरियन ट्रिपलेट होता है तो यहाँ पर ये वैल्यू कितनी हो गई आपकी 24, जो पूछ रहा था आपसे सी डी की लंबाई निकल गई, ठीक, कुछ भी नहीं था इस क्वेश्चन में। अब देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि एक रोम्बस है जिसका साइड आपका 6 सेंटीमीटर है, ये आपको देखना है ध्यान से, रोम्बस का साइड कितना दिया हुआ है 6 सेंटीमीटर दिया हुआ है, और क्या कह रहा है कि इसका जो एक एंगल है, एन एंगल का मतलब एक एंगल वो एक्सटर्नल एंगल रेगुलर ऑक्टागन के एक्सटर्नल एंगल के बराबर है। एक्चुअली शब्द यहाँ एक्सटर्नल के बजाय एक्सटीरियर एंगल होना चाहिए था, ठीक है। तो देखिए अगर मैं रेगुलर ऑक्टागन की बात करूँ, रेगुलर ऑक्टागन की बात करूँ तो ये रेगुलर ऑक्टागन ऐसा कुछ होता है, और इसमें जो एक्सटीरियर एंगल होता है ये 45 डिग्री होता है, क्योंकि एक्सटीरियर एंगल का सम हमेशा 360 होता है। ऑक्टागन में 8 साइड्स होते हैं तो 8 एक्सटीरियर एंगल बना, रेगुलर है तो इक्वल होगा, डिवाइड करोगे तो 45 डिग्रीज आ जाएगा। तो कह रहा है इसका एक एंगल तुम 45 डिग्री ले लो। अगर आपने एक एंगल 45 डिग्री ले लिया तो अब आपको क्या बताना है कि इसका एरिया क्या होगा। देखो रोम्बस की एक खास बात यही होती है कि रोम्बस जब भी आप लेते हो, और अगर मैं बात करूं डायगोनल की, लेट से ऐसे करके आपने डायगोनल्स बना दिए, रोम्बस में, तो ये तो डायगोनल हो गए। डायगोनल बाइसेक्ट करते हैं परपेंडिकुलर, वो भी एक अलग स्टोरी। यहाँ इतनी की ज़रूरत ही नहीं है आपको जानने की, आपको बस ये जानने की ज़रूरत है कि देखो भाई ये एंगल अगर 45 डिग्री है, ये एंगल अगर 45 डिग्री है और मैंने इस लाइन को यहाँ से यहाँ ज्वाइन कर दिया, इस लाइन को मैंने यहाँ से यहाँ तक अगर ज्वाइन कर दिया तो दो ट्रायंगल बनेंगे। यहाँ ये भी 45 होगा, दो ट्रायंगल बनेंगे। डायगोनल हमेशा क्या करता है, रोम्बस की बात करो तो ये कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स होते हैं दोनों, ठीक है। तो आपको बस समझना क्या है कि ये 45 डिग्री, ये भी आपका 45 डिग्री, मतलब एक का एरिया निकाल दो, डबल कर दो, ये 6 ये 6, राइट। और जब भी कोई ट्रायंगल हो जिसमें दो साइड्स मुझे मालूम हो, ए बी और ये 60 डिग्री या कोई एंगल थीटा, तो जो एरिया होता है वो होता है half into A into B sine theta, ठीक, ये एरिया होता है। तो यहाँ मैं कहूँगा एरिया मेरा होगा half into six into six into sine forty five one by root two. तो ये वैल्यू कितनी हो गई आपकी thirty six upon two root two, जो आपका क्या हो जाएगा सिंपली आपका हो गया नाइन रूट टू। लेकिन मुझे पता है कि ऐसे दो ट्राइंगल हैं, डबल कर दूंगा, डबल कर दूंगा तो एटीन रूट टू आ जाएगा। आप ऐसे भी सोच सकते थे कि शुरू में ऐसे ही लिखते, हाफ लिखते नहीं, डबल करना ही था। Thirty six upon root two आता जो कि आपका हो जाता है eighteen root two. Option A correct है, शत प्रतिशत, कोई शंका का सवाल ही नहीं है, ठीक है, वेरी इजी क्वेश्चन। अब देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि ए बी सी डी आपका एक Quadrilateral है जिसमें कुछ दिया हुआ है कि z upon y is equal to y upon x is equal to x upon w is equal to k. और क्या कह रहा है कि के जो है एक इंटीजर है, एक पूर्णांक है। तो इंटीजर है तो क्या के की वैल्यू जीरो हो सकती है? नहीं, के की वैल्यू जीरो इसलिए नहीं हो सकती क्योंकि अगर मुझे Quadrilateral रखना है तो मैं कोई एंगल जीरो नहीं बना सकता हूँ। जीरो बनाऊंगा तो Quadrilateral रहेगा ही नहीं। अगर मुझे z अपॉन वाई को जीरो कर दिया, जीरो इंटीजर है तो जीरो नहीं रख सकता। क्या मैं नेगेटिव रख सकता हूँ? दो एंगल्स का रेशियो नेगेटिव हो सकता है? नहीं देखा है, तो नेगेटिव भी नहीं होगा, मतलब मिनिमम आपको वन से शुरू करना पड़ेगा, राइट। तो अगर आप वन लेते हो तो क्या होगा, लेट से के वन ले लिया, मैं आपको समझा रहा हूँ पॉसिबिलिटीज। के वन लिया तो जेड वाई एक्स डब्ल्यू सब बराबर हो गए, स्क्वायर बन जाएगा, ठीक है। अब देखो आगे इन्होंने क्या बोला कि डब्ल्यू और एक्स 90 से छोटे हैं, वाई और जेड 90 से बड़े हैं, बता रहे हैं कि देखो स्क्वायर भी नहीं ले सकते। तो अगर आपने के को वन लिया होता तो एक्स वाई जेड डब्ल्यू सब बराबर हो जाएंगे, राइट। ये सारी वैल्यू अगर बराबर हो जाएंगी, आप बताओ किसी Quadrilateral के अगर चारों एंगल बराबर हो तो चारों एंगल 90 ही हो सकते हैं, 360 डिग्री सम होता है। तो वो मुझे पता है नहीं है क्योंकि उन्होंने बोल दिया पहले कोई भी एंगल 90 के बराबर नहीं है, दो 90 से छोटे हैं, दो 90 से बड़े हैं, तो चलो वो भी नहीं ले सकते, यानी k is equal to one का भी रेलेवेंस नहीं है, तो k is equal to two पे सोचें, ठीक है। पूछ क्या रहे हैं भाई, बताना है ग्रेटेस्ट एंगल और स्मॉलेस्ट एंगल का अंतर क्या है, डिफरेंस बताना है। तो आपको क्या, अगर मैं z is k को टू लेके सोचता हूँ तो इसका मतलब क्या हो गया कि z और y का रेशियो क्या है, वन रेशियो टू, तो ये वन तो ये टू। Y और x का रेशियो भी क्या होना चाहिए, y और x का रेशियो भी वन रेशियो टू, तो ये टू तो ये हो जाएगा four, one ratio two maintain, ये फोर तो ये होगा एट, तो देखो वन रेशियो टू मेंटेन। अब आपका क्या हुआ कि जो एंगल्स होंगे, आप कहोगे कि एंगल रेशियो मैंने लिखा है one ratio two ratio four ratio eight होगा, और इनका सम कितना होगा Quadrilateral में हमेशा थ्री सिक्सटी डिग्री होगा।
राइट। अब आपको ये भी मालूम है कि लार्जेस्ट एंगल 8 को करस्पॉन्ड करेगा, स्मॉलेस्ट एंगल 1 को करस्पॉन्ड करेगा। इनका अंतर अगर मुझे निकालना है, जिसको इन्होंने Z और W बोला है शायद, ये आपका Z है, ये आपका W है, ये आपका Z है, तो ग्रेटेस्ट एंगल यहाँ पर ये कह रहे हैं कि Z है। अच्छा, ग्रेटेस्ट एंगल अगर ये Z बोल रहे हैं तो हमारी कहानी कुछ उल्टी हो जाएगी, हम ऐसा चलेंगे, ये 8 हो जाएगा, ये 4 हो जाएगा और ये आपका 2 हो जाएगा और ये 1 हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, क्योंकि ये Z को ग्रेटेस्ट एंगल बोल रहे हैं तो ये Z ऐसे बन जाएगा 1 2 4 8, रेशियो अभी भी सेम है, करके देख लो। तो यहाँ से अगर आपको अंतर निकालना है तो आप कहोगे 8 माइनस 1 7 पार्ट्स हुए, 7 पार्ट्स के करस्पॉन्डिंग वैल्यू क्या होगी, आप ऐसे भी चेक कर सकते हो कि कौन सा ऑप्शन 7 का मल्टीपल है, देख लो, ये है नहीं, क्या ये है नहीं, क्या ये 7 का मल्टीपल है नहीं, यही है, यही सही होगा। एनीवेज अगर आपको निकालना है तो आप कहोगे 8 4 12 2 14 1 15, 15 पार्ट मेरा 360 डिग्री के बराबर है। सो what about 1 part, आप कहोगे अगर मेरे को 1 पार्ट निकालना है देन 1 पार्ट आप यहाँ से सीधा कैलकुलेट करो, it will be simply equal to 24 degrees, 7 into 24 is the answer, that will be 168 degrees, which is option A.
देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि एक ट्रेपेजियम पी क्यू आर एस है जो इंस्क्राइब कर रहा है एक सर्कल को जो एम ए एन बी पे टच कर रहा है सर्कल को। तो कुछ देखिए स्टोरी क्या है, इंस्क्राइब से सर्कल। सो मैं कहूँगा कि ये देखो ट्रेपेजियम है इस तरह का, और इसके अंदर आपको एक सर्कल बनाना है जो ऐसे इसको टच कर रहा हो हर जगह, चारों साइड्स पे कुछ टच करते हुए कुछ इस तरह से जाएगा। So what I will say here, P Q R S ऐसे दिया हुआ है और ये आपका क्या है, एम ए एन बी। देखिए क्या पूछ रहा है आपसे, कह रहा है कि ये जो साइड है ये 21 है, ये जो साइड है ये भी 21 है, आपको इसका पेरीमीटर बनाना है। तो इसमें बहुत आसान होता है कि जो अपोजिट साइड्स होते हैं उनका सम बराबर होता है। तो अगर यहाँ 21 प्लस 21 42 आया, जब भी कभी सर्कल अंदर है और चारों साइड्स को टच करेगा किसी भी Quadrilateral में, तो अपोजिट साइड्स के सम बराबर होते हैं। तो देखो यहाँ चारों साइड्स का सम निकालना है मुझे, और दो अपोजिट साइड्स का सम पता है 42, अगले दो का भी सम 42 ही होगा। कितने कितने होंगे नहीं पता। अगर मुझसे कोई पूछे बताओ पी क्यू कितना है, नहीं मालूम। एस आर कितना है, नहीं मालूम। ठीक है, हम इंडिविजुअली नहीं निकाल रहे हैं अभी, right, we are not concern into that right now, although निकाला जा सकता है, it's not challenging in this case, वो भी, वो भी निकाल सकते हैं। पर अभी हमारा कंसर्न क्या है कि वो इंडिविजुअल वैल्यू नहीं निकालना है, बट इतना पता है मुझे कि एस आर और पी क्यू का सम जो होगा that will be equal to 84। बाकी और इन्फॉर्मेशन भी दी है, रेडियस दिया हुआ है, उनका इस्तेमाल करके बाकी अगर कुछ निकालना है तो निकालो, राइट। बट अदरवाइज अगर खाली पेरीमीटर चाहते हो, चारों साइड्स का सम चाहते हो, दो अपोजिट साइड्स का सम मुझे मालूम है 42, तो दो अपोजिट साइड का और भी सम 42 ही होगा, एटी, 84 आपका यहाँ पर, अ, जो है पेरीमीटर हो गया। It's very easy to solve, है ना, ठीक है, कोई मुश्किल नहीं है।
अब देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि the area of a parallelogram, rhombus and triangle are P R T respectively and are on same base and between same parallel lines. तो कुछ रिलेशन बताना है। अब देखो दो पैरेलल लाइन ले लो, ठीक है। सेम बेस का मतलब क्या है, बीइंग मोर प्रिसाइज इनको कहना चाहिए था सेम बेस लेंथ, ठीक है। तो देखो सेम बेस लेंथ जो है अगर आपने लिया और लेट से दो पैरेलल लाइन है, दो पैरेलल लाइन है, सो जब आप सिंपली इनके बीच में आप लेट से कि मैंने कहा कि आपने बनाया हुआ है, लेट से कि मैंने ये पैरेललोग्राम बनाया, क्योंकि जब भी यहाँ पर कोई दो पॉइंट लोगे, दोनों लाइन आपस में पैरेलल है, क्लियर, दोनों लाइन आपस में पैरेलल है, तो ये पैरेललोग्राम तो बनेगा ही बनेगा, राइट। ये दोनों आपस में पैरेलल, ये दोनों आपस में पैरेलल। तो जब एरिया आप लिखोगे तो कैसे लिखोगे, यहाँ पर एरिया सिंपली क्या होता है, बेस इंटू अल्टीट्यूड, ये एरिया होता है। गेटिंग माय पॉइंट और not? It's very simple, very simple, nothing complex, ठीक है। तो पैरेललोग्राम बेस इंटू हाइट होगा। इवन अगर आप रोम्बस बनाओगे किसी भी सिचुएशन में, जब ये पैरेललोग्राम लेट से रोम्बस हो गया, ओके, सो आपको देखिए अंडरस्टैंड क्या करना है यहाँ पर कि वहां भी बेस इंटू हाइट ही करोगे, बेस लेंथ ही रहेगी और दो पैरेलल लाइंस के बीच में जो, जो ये हाइट है वो भी सेम ही रहेगी। तो जो रोम्बस जिसको आप बोल रहे हो, जो पैरेललोग्राम बोल रहे हो, वो तो इक्वल एरिया लेके आएंगे, ठीक। अगर इनके बीच में आप ट्राइंगल बना रहे हो, लेट से यही बेस लेके कोई भी पॉइंट यहाँ लोगे और ट्राइंगल बनाओगे, तो उसमें भी क्या होगा, half into base into height आएगा। तो पैरेललोग्राम और रोम्बस का जो एरिया होगा वो ट्राइंगल का दुगना होगा। डी ऑप्शन सही होगा। Very easy question and very simple one, कोई कॉम्प्लेक्सिटी नहीं होनी चाहिए इसमें। अब देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका कि ए बी जो है आपका सी डी के पैरेलल है, ए बी आपका सी डी के पैरेलल है और ए बी कह रहा है सी डी का दुगना है। एक एंगल आपको दिया है 45 डिग्री ये वाला, एक एंगल आपको यहाँ दिया हुआ है, अगर आपको दिखाई नहीं दे रहा है तो मैं बाहर लिख देता हूँ कि ये एंगल आपको 15 डिग्री दिया हुआ है, 15 डिग्रीज। आपको एंगल बी ए डी निकालना है, ये वाला एंगल आपको कैलकुलेट करना है, इसको आप कह लो एक्स मान लिया, एक्स मत बोलो, एक्स तो ऑलरेडी लिखा हुआ है, थीटा बोल दो, थीटा निकालना है यहाँ पर। ऑप्शन 75, 60, 55 कुछ ऐसे करके दिया हुआ है और हमें ये एंगल कैलकुलेट करना है। तो देखिए इसको कैसे कैलकुलेट करोगे, बहुत ही आसान सवाल है, मुश्किल नहीं होता है। पहला काम तो ये करो, आपको पता है कि यहाँ अगर मैं इसको एक्सटेंड कर दूं कुछ इस तरीके से, इसी लाइन को मैं एक्सटेंड कर रहा हूँ, देखो जब तक आपको कुछ 90 डिग्री दिखेगा नहीं तब तक आपको मज़ा नहीं आता है, क्योंकि 90 डिग्री दिखने से बहुत कुछ आसान हो जाता है। तो मैंने एक पैरेलल, एक परपेंडिकुलर लाइन इस सी डी एक्सटेंडेड लाइन पे खींची और जैसे ही मैंने खींचा आपने कहा ये 45 और 15 मिला के 60 हो गया, तो आपने कहा ये एंगल 30 डिग्री हो गया। जैसे ही आपको ये 30 डिग्री दिखा, कुछ चीज़ें आप तुरंत ही बोल बैठोगे, आप कहोगे ये 1 होगा 30 के अपोजिट, अगर 1 होगा, अगर ये 1 होगा 30 के अपोजिट, तो आप कहोगे यहाँ तो रूट थ्री आएगा ही आएगा, और यहाँ आप कहोगे कि ये 2 हो जाएगा। मैं कहूँगा चलो भाई ये बात आपकी काफ़ी वाजिब भी है और समझ में भी आई कि आप ऐसा क्यों लिख रहे हो, इसमें कहीं कोई शंका हमें नहीं है।
अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन कई सारे और भी हैं जो दिमाग में आपके उमड़ रहे होंगे। वो क्या क्वेश्चंस हैं कि देखो ठीक है, ये आपने थर्टी सिक्स नाइनटी ट्रायंगल लेके कुछ ऐसा लिख दिया, इट्स वेरी करेक्ट। क्या इससे हम एक्स की वैल्यू यहाँ पा सकते हैं? यस। देखो ध्यान से कि आप अब जरा इस ट्रायंगल को देखना, एक ट्रायंगल ये भी है ना जो यहाँ सी है, यहाँ पर इस पॉइंट को मैं एम बोल रहा हूँ, एम बोल रहा हूँ, यहाँ मैं इसको बी बोल रहा हूँ। So this angle is 45 degree और नॉट? यस, 15 और 30 45 है। ये एंगल क्या आपका 45 है? होगा ही, क्योंकि ये 90 है। तो क्या ये साइड इसके बराबर होगी? होगी ही। तो ये पूरी वैल्यू अगर मेरी रूट थ्री के बराबर होगी तो क्या मेरी ये वैल्यू जो है रूट थ्री माइनस वन होगी? यस। ये चीज़ें एक्चुअली आपने बहुत बार देखी हैं, जब आप हाइट्स एंड डिस्टेंसेस पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा कि इस तरह के क्वेश्चंस कई बार आप देखते हो, ठीक है। अलग तरीके से होते हैं, थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन वहाँ अलग तरीके से लिखा जाता है सिचुएशन, बट वही है, ऐसा बना दिया और यहाँ आपको कंफ्यूज, कंफ्यूज होने के लिए आपको लग रहा होगा कि आप कंफ्यूज हो गए हो, पर होना नहीं है, इट्स वेरी इजी नाउ। चलो जी, ये, ये भी हो गया। अब देखिए क्वेश्चन आपके सामने क्या खड़ा हुआ है जो आपको कहीं ना कहीं समझने की आवश्यकता है अब, कि ये वैल्यू मेरी रूट थ्री माइनस वन आ गई, ठीक है। आप कहोगे ठीक है चलो ये भी निकाल लिया मैंने, देन व्हाट, अब इसके आगे क्या सोचें? तो देखिए इसके आगे भी चीजें आसान हैं, अगर हम, अ, सही से सोचेंगे तो मुश्किल तो नहीं आएगी। आप कहोगे कैसे, इसके आगे क्या करें? अगर ये रूट थ्री माइनस वन आया तो क्या आपको ये दिख रहा है कि टू एक्स की value twice of root three minus one होगी? यस, डबल है इसका, तो ये भी लिख दिया मैंने। अब देखिए आपके सामने क्या है कि जो ट्राइंगल मैं मार्क कर रहा हूं उसको इत्मीनान से देखना, ये वाला ट्राइंगल आपके सामने अब खड़ा हुआ है, दिस ट्राइंगल। इसमें देखिए आपको कुछ एंगल्स की जानकारी है, जैसे ये जानकारी है कि ये एंगल आपका 60 डिग्री है, यहाँ कोई शंका आपको नहीं है कि एंगल 60 डिग्री है, ऑल्दो इसकी नीड अब है नहीं। अब मैं जो आपको बता रहा हूं बस उस पर ध्यान दो। देखो ध्यान से, अब आप एक चीज तो साफ-साफ जान रहे हो कि ये वाला एंगल जो है अगर निकल जाए तो ये वाला एंगल भी निकल जाएगा, क्योंकि एक पोर्शन तो मुझे पता है कि भाई 60 डिग्री है, एक पोर्शन मेरे को मालूम है कि 60 डिग्री है। तो आप कहोगे ये वाला एंगल अगर मैं थीटा बोलूं लेट से, तो ये वाला एंगल क्या हो जाएगा? सिंपली मालूम है मुझे कि भाई ये एंगल आपका 60 है, ये एंगल थीटा है, तो फिर माइनस करेंगे 120 माइनस थीटा आ जाएगा, ऑलराइट। तो अब यहाँ के आगे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए ऑप्शन का इस्तेमाल कर लो, राइट। तो अगर आप ऑप्शन का इस्तेमाल यहाँ करोगे तो तुरंत ही आपको पता है कि ये एंगल आपने लेट से 60 लिया है, अब इस एंगल को आप 60 नहीं ले सकते हो, ये पहला ऑप्शन आप रिजेक्ट करोगे, क्योंकि अगर आपने इसको 60 लिया तो दो 60 हो गए तो ये तो इक्विलेटरल बन जाएगा, और ये 2 और ये 2 रूट थ्री माइनस वन आपस में बराबर थोड़े ना है, तो अगर ये आपस में बराबर नहीं है तो इक्विलेटरल तो हो ही नहीं सकता। 60 आप सबसे पहले गलत कर सकते हो। 75 को जरा चेक करते हैं, अगर मैं इसको 75 को चेक करूंगा, लेट्स से 75 डिग्री, तो ये 75 हुआ, ये आपका कितना हुआ 45 15 60, तो ये एंगल आपका 45 डिग्री बन जाएगा। अब बहुत इत्मीनान से आपको देखना है, यहाँ पर साइन रूल लगा लो। यहाँ पर आप कहोगे यहाँ पर मैं लिखूंगा साइन 45, मैं लिख रहा हूँ साइन 45 और यहाँ लिख रहा हूँ सामने divided by twice of root three minus one equals to sine of 75, sine of 75 divided by मैं क्या लिख रहा हूँ 2। ठीक, ये दोनों वैल्यू मैंने आपके सामने लिख दी। अब मुझे वेरीफाई करना है कि क्या ये रिलेशन करेक्ट है, क्या साइन 45 और वहां साइन 75 ये रिलेशन करेक्ट आएगा। आप कहोगे देखिए बहुत इत्मीनान से कि अगर मैं एक ट्रायंगल बनाता हूँ 15 75 90, 15 75 और 90, ध्यान से देखना, अगर 15 के अपोजिट मैं रूट थ्री माइनस वन लिखता हूँ तो 75 के अपोजिट रूट थ्री प्लस वन आता है और ये वैल्यू मेरी हो जाती है टू रूट टू। ये आपका 15 75 90 ट्रायंगल है, ध्यान रखना, काम आता है। तो यहाँ आप कहोगे देखो कुछ चीजें तो मुझे यहाँ पर पता है, जैसे साइन 75 मुझे लिखना है तो आप कहोगे साइन 75 अगर आप लिखना चाहते हो तो ये है root three plus one upon two root two, तो मैं कहूँगा इसको यहीं पर रख दो, root three plus one upon two root two. ये इसलिए लिखवा रहा हूँ आपसे ताकि हम वेरीफाई कर पाएँ कि क्या ये रिलेशन करेक्ट आ रहा है। अब आप कहोगे इसका मतलब साइन 45 मेरा क्या आना चाहिए, आप कहोगे root three minus one into root three plus one upon two root two आना चाहिए, ठीक है, आना चाहिए, बिल्कुल आना चाहिए। तो आप कहोगे जरा सिंप्लीफाई करो इसको, तो सिंप्लीफाई होके वन बाई रूट टू दे रहा है, थ्री माइनस वन टू से कैंसिल हुआ, यस, और sine forty five root two one by root two होता है, इसलिए जो सेवेंटी फाइव डिग्री मैंने यहाँ एज्यूम किया ये करेक्ट है। तो देखिए जैसे ही मैं sine forty five degree one by root two मिल गया जो कि होता है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि सेवेंटी फाइव डिग्री का एजम्पशन सही है, यानी ए ऑप्शन सही है। अब आप ये सोच सकते थे कि भाई नहीं एज्यूम करते तो कैसे लगाते, तो क्या है इसको थीटा लेके चलते, ये वन ट्वेंटी माइनस थीटा लेके चलते, आप फिर साइन रूल लगाते, एक ही वेरिएबल होता theta, sine A minus B लगा के लंबा लंबा होता निकल जाता, वहां भी वेरिएबल तो एक ही थीटा था निकल जाता। बट आप हमेशा ऑप्शंस का इस्तेमाल करो ऐसे केसेस में, आसान हो जाती है calculation, it's very easy to solve, है ना, वेरी इजी क्वेश्चन दो, थोड़ा सा कैलकुलेशन भले ही आपको लगेगी अगर आप ट्रेडिशनल रूट में जाओगे, यहाँ तो वो भी नहीं है, सिंपल सा थर्टी सिक्स नाइनटी ट्रायंगल का इस्तेमाल है। अब देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि आपका एबीसीडी एक स्क्वायर है, साइड आपका 20 है, तो ये आपका 20 हो गया, ए ई जो है वो आपका परपेंडिकुलर है डी एफ के, बढ़िया है। एफ कह रहा है मिड पॉइंट है, अगर ये मिड पॉइंट है तो ये 10 हो जाएगा। और क्या कह रहा है कि आपको बताना है कि बी ई की लेंथ क्या है, राइट, बी ई की लेंथ आपको निकालनी है, तो बी ई की लेंथ निकाल लेंगे, कोशिश करेंगे जैसे भी निकालना है। तो देखिए आप एक इंटरेस्टिंग पॉइंट है बी की लेंथ निकालने के लिए कि आपको ये चीज समझ में आ रही है कि अगर हम इस तरह से कोई एक परपेंडिकुलर ड्रॉप कर ले जाएं यहाँ पर, अभी मुझे लेंथ कुछ नहीं पता है, राइट एंगल ट्रायंगल, क्योंकि इसको हम हाइपोटेनस दिखा देंगे फिर एक ट्रायंगल का, तो हमारा जो ऑब्जेक्टिव है, अगर इस पॉइंट को मैं एम बोल रहा हूँ तो ई एम निकालना और बी एम निकालना, जहां बी एफ मुझे पता है 10 है, एफ एम चाहिए मुझे, एफ एम की लेंथ चाहिए, एफ एम की लेंथ मिल जाएगी तो फिर क्वेश्चन में इतना तकलीफ नहीं आएगी, निकाल लेंगे।
तो देखिए ध्यान से, अगर ये परपेंडिकुलर है तो क्या आपको दिख रहा है कि ये इसके पैरेलल है? यस, ये भी मुश्किल नहीं है, ये भी आसानी से मुझे दिख रहा है कि ये इसके पैरेलल है, राइट। तो पैरेलल है तो मुझे ये भी दिख जाएगा कि जो ट्रायंगल आपका बनेगा एफ डी सी और जो ट्रायंगल आपका है एफ ई एम, ये ट्रायंगल आपके सिमिलर होंगे। क्यों? क्योंकि बेस के पैरेलल एक लाइन है। तो कुछ इन्हीं का इस्तेमाल करके ना हमें वैल्यूज मिलने वाली हैं और सिमिलैरिटी का इस्तेमाल करेंगे तो किन्हीं भी दो करस्पॉन्डिंग साइड्स को हम यूज करके ये निकाल सकते हैं। इसको इस्तेमाल करके हम कुछ ना कुछ रेशियो निकाल ले जाएंगे तो हमारा काम बन जाएगा। अगर ये, ये रेशियो मुझे मिल जाए कि ये किस रेशियो में है तो हम इन दोनों का रेशियो निकाल लेंगे क्योंकि ट्रायंगल सिमिलर है। या फिर इवन हम इनका रेशियो निकाल लें, ई एफ का रेशियो, अगर लेट से हम किसी तरह से ई एफ का रेशियो एफ डी से निकाल लें तो ये भी तो करस्पॉन्डिंग साइड है दोनों में, तो भी रेशियो मिल जाएगा, डिवीजन मिल जाएगा, राइट। डिवीजन मिल जाएगा तो हमें कम से कम ये लेंथ मिल गई तो ये मिल जाएगी, इवन इससे ये मिल जाएगी, सारी वैल्यू आ जाएगी। किसी तरह से अगर हम ई एफ का रेशियो एफ डी से निकाल, ई डी से निकाल लें तो, या एफ डी से निकाल लें तो। तो अभी हमारा टास्क देखिए उसी पे फोकस्ड है कि वो वैल्यू कैसे आए। तो आप कहोगे देखो एक चीज तो बिल्कुल क्लियर है हंड्रेड परसेंट, वो ये है कि डी एफ की लेंथ हम निकाल सकते हैं। मैं कहूंगा कैसे? आप कहोगे ट्वेंटी और टेन के राइट एंगल का हाइपोटेनस है तो वो बन जाएगा टेन रूट फाइव, ठीक है। अगर टू और वन होता तो रूट फाइव बनता है, यहाँ टेन ट्वेंटी है तो टेन रूट फाइव बन जाएगा। पूरी लेंथ मालूम चल गई। अब अगर बेस लेंथ मेरे को मालूम है पूरी टेन रूट फाइव, अब सबसे फंडामेंटल क्वेश्चन जो आपके सामने है वो फंडामेंटल क्वेश्चन ये है कि अब हम कैसे निकालें जो वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है, लेट से जो रेशियो कैलकुलेट करना है, पूरी लेंथ तो हमें पता चल गई। अब हमारी पूरी फाइट है कि किसी तरह से हम ये दोनों रेशियो निकाल लें जो हम चाह रहे हैं। तो देखिए आपको मैं एक छोटी सी बात आपसे पूछूंगा जो आपको कहीं ना कहीं आंसर करना पड़ेगा कि ये एंगल लेट से अगर थीटा है, ये एंगल मान लेते हैं थीटा, तो क्या ये एंगल थीटा होगा? यस। तो क्या ये दोनों ट्रायंगल, क्या ये दोनों ट्रायंगल आपस में सिमिलर हैं? यस, क्योंकि दोनों ट्रायंगल राइट एंगल हैं, एक एंगल 90 है तो सिमिलर तो होंगे ही होंगे, इसमें कहीं कोई शंका होगी ही नहीं मुझे। तो आप कहोगे यहाँ पर अगर आप बहुत इत्मीनान से इस पर्टिकुलर केस को देखें, राइट, तो आप कहोगे कि दोनों के केसेस में ये वैल्यू मेरी क्या है, ट्वेंटी है। हाइपोटेनस अभी हमने निकाला है, ध्यान से देखना कितना निकाला है आप बताओ। तो ऐसा करते हैं, सॉल्व करते हैं। आप कहोगे देखो अपोजिट टू थीटा मेरे पास यहाँ क्या है, डी इस ट्राइंगल में, और अपोजिट टू नाइन्टी मेरे पास क्या है, ट्वेंटी। वहां अपोजिट टू थीटा मेरे पास क्या है, I have ten, and opposite to ninety मेरे पास क्या है, जो अभी वैल्यू मैंने कैलकुलेट करी, वो क्या कैलकुलेट करी, पूरी ये वैल्यू, पूरी ये वैल्यू ध्यान से देखना, जो अभी मैंने कैलकुलेट करी है पूरी value, that is simply D F, ऐसे ही लिख दो आप। देखो जो आपको चाहिए था वो आपको मिल गया, डीई का डीएफ से रेशियो मिल गया, और डीई का डीएफ से रेशियो नहीं, सॉरी रेशियो नहीं मिला, एक मिनट, रेशियो नहीं मिला यहाँ से, डी ई अपॉन ट्वेंटी मिला, opposite to theta opposite to ninety, opposite to theta मेरा टेन है और अपोजिट टू नाइन्टी मेरा डी एफ है। डी एफ की एक्चुअली पूरी वैल्यू दी हुई है, तो वैल्यू में लिख देता हूँ टेन रूट फाइव, ये कैंसिल हो गया। और डी ई की वैल्यू अगर आप ध्यान से इत्मीनान से देखें तो ट्वेंटी अपॉन रूट फाइव आ रहा है। ट्वेंटी अपॉन रूट फाइव अगर मैं लिखना चाहूँ तो I can write four into root five into root five, ultimately four root five. तो डी ई की वैल्यू फोर रूट फाइव आ गई और जो पूरी वैल्यू है वो टेन रूट फाइव है, तो ई एफ आपका सिक्स रूट फाइव आ गया। क्लियर, ये वैल्यू मेरी आ गई। एक्चुअली में अभी आपको सब कुछ मिल चुका है अगर आप इत्मीनान से देखें तो। क्यों? क्योंकि डी ई का जो डी एफ से रेशियो आया, अगर आप ध्यान से देखें तो डी अगर फोर रूट फाइव आया और D F ten root five आया, तो ये रिलेशनशिप क्या कहती है, टू रेशियो फाइव। तो अगर मैं डी ई का रेशियो लेट से सॉरी अगर मैं ई एफ का रेशियो लिखूं डी एफ से, so that is simply three ratio five, ठीक। तो अगर मुझे करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो मिल गया, इसका रेशियो पूरे से थ्री रूट फाइव, तो अब तो कुछ नहीं बचा। ये टेन मैं किस रेशियो में बांट दूंगा, ये टेन पूरा अगर फाइव है तो इतना थ्री होगा, थ्री will be six और ये आपका फोर होगा, सिक्स फोर टेन टोटल होगा। टेन अगर टोटल है थ्री पार्ट यहाँ आएगा, so five part is ten, three part is six. यहाँ ये देखो five part is twenty, so three part is going to be twelve, five part is twenty four times, so three part will be twelve. ये वैल्यू आ गई। अब देखो आपका आंसर मेरे ख्याल से आ जाना चाहिए, क्योंकि ये ट्वेल्व हो गया और ये आपका टेन और सिक्स बनाया जाएगा सिक्सटीन। तो जो राइट एंगल ट्राइंगल है जिसमें आपका हाइपोटेनस आपको निकालना था कुछ इस तरीके से है, जहां पर आपको इत्मीनान से देखना है कि this value is twelve, this value is sixteen और मुझे ये निकालना है, तो that will be twelve square plus sixteen square. I can clearly see it is four into three and it is four into four, so basically it is four into five, और फोर इंटू फाइव को आप ट्वेंटी ही बोलते हो, ए ऑप्शन ना, कुछ करने की जरूरत थी नहीं, इतना आसान सवाल है। तो just you have to see कि भाई मेरे को कुछ निकालना है तो क्या क्या पता होना चाहिए, और उसी रिवर्स प्रोसेस से हम पहुंच गए और हम निकाल ले गए जो हमें निकालना था। It's very interesting question but very easy. Similarity का बेहतरीन इस्तेमाल है, ऐसे क्वेश्चंस एग्जामिनर को बहुत पसंद है एग्जाम में पूछना। तो just be alert and you will be able to solve the questions easily, है ना। अब देखिए इस क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है आपसे कि एक फिगर आपको दिया हुआ है जिसमें कह रहा है ए बी सी डी एक स्क्वायर है, बी एम आपका डी ई के बराबर है, तो एक्स की वैल्यू निकालनी है हमें। एक्स यहाँ पर आपको दिया हुआ ये वाला एंगल, कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को? देखिए काफी इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है और बहुत मजा आएगा इसको करने में। आ, कैसे करेंगे देखो, एक्स की वैल्यू निकालनी, एक ही एंगल दिया हुआ है तो हमें कुछ ना कुछ करके मैं आपको एक छोटा सा हिंट दे रहा हूँ कि यहाँ अगर फोर्टी दिया हुआ है, समहाउ अगर ये एंगल निकाल लो और ये एंगल निकाल लो, तो फिर हम क्या करेंगे, कहेंगे सम ऑफ ट्राइंगल का ऑल एंगल वन एट्टी के बराबर होगा, उसमें एक ही वेरिएबल होगा एक्स, तो इन दोनों एंगल को कुछ एक्स के टर्म में लिखते हैं, सम वन एट्टी करेंगे आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो आपको देखो ये अगर एक्स है, ये पता है स्क्वायर है नाइन्टी है, तो ये नाइन्टी माइनस एक्स बनेगा, तो ये वैल्यू नाइन्टी माइनस एक्स हो गई। देखो एक एंगल तुरंत निकला है, पता तो पहले निकालना क्या है, निकल गया। अब मेरी पूरी कोशिश है कि भाई ये वाला एंगल है, अब ये वाला एंगल ऐसे तो डायरेक्ट मुझे दिख नहीं रहा है, तो कुछ खेल करना पड़ेगा। इवन ये जो साइड बराबर इसका भी कुछ इस्तेमाल होगा ही होगा। तो मैं कहूँगा पहले तो इनको कनेक्ट कर लेते हैं कुछ ऐसे, तो ये पॉइंट मैंने ऐसे ज्वाइन किया, अब जरा एक बात मुझे ये बताओ कि क्या ये एंगल आपको 45 डिग्री दिख रहा है, क्या ये एंगल आपको 45 डिग्री दिख रहा है? यस भाई, ये डायगोनल है तो 45 45 ही होगा। 45 45 हो गया। अब देखो आप, आपको ये साइड ए है तो ये साइड ए है, ये साइड कॉमन है। अब कितना आसान हो गया ये बोलना कि भाई दो साइड्स बराबर हो गई, एक साइड एक्चुअली बराबर ही हो गई इन दोनों ट्रायंगल में, एक साइड कॉमन हो गई तो वो भी बराबर हो गई और उनके बीच का एंगल भी बराबर है। एस ए एस प्रिंसिपल से ये ट्रायंगल क्या हो गया, कॉन्ग्रुएंट हो गया। अब अगर कॉन्ग्रुएंट होता है तो क्या होता है, तीनों साइड्स बराबर होती हैं अल्टीमेटली। तो आपका ये जो बी एम है ये एम डी के बराबर हो गया। देखो एक इंटरेस्टिंग बात निकल गया, बी एम आपका एम डी के बराबर हो गया, ठीक है। अब हमारी पूरी जद्दोजहद जो है वो ये निकालने की एंगल की है। आप कहोगे ये 40 है तो ये एंगल भी 40 होगा क्योंकि ये आइसोसेलेस हो गया, ये इसके बराबर हो गया, ये 40 तो ये 40, तो ये ओवरऑल वैल्यू तो मुझे पता लग गई 100, लेकिन आपने कहा काम बना नहीं अभी, मुझे यही चाहिए, ओवरऑल नहीं चाहिए। तो आप कहोगे अब मुझे ये चाहिए। ये निकालने के लिए देखो एक ट्राइंगल मैं आपको दिखा रहा हूँ, इत्मीनान से देखना। वो ट्राइंगल आपका है बी एम सी और आपका ट्राइंगल है डी एम सी। इनको बहुत ध्यान से देखो, इन दोनों ट्राइंगल को ध्यान से देखो। ये ट्राइंगल भी आपके पता है क्या है, कॉन्ग्रुएंट है। कैसे, ये मैं बताता हूँ आपको कि बी एम आपका एम डी के बराबर है, ठीक। दूसरा देखना ध्यान से कि जो सी डी आपका साइड है, दोनों स्क्वायर की साइड है, सी डी और बी सी, ये भी बराबर है, और सी एम कॉमन है, ट्रिपल एस, तीनों साइड ही बराबर हो गई, ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट हो गया। अगर ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट हो गया तो ये एंगल अगर एक्स है, ये एंगल अगर एक्स है तो यहाँ पर ये वाला एंगल भी कितना हो जाएगा, एक्स हो जाएगा, राइट। तो ये एंगल मेरा एक्स हो गया तो ये एंगल कितना हो गया, ये हंड्रेड माइनस एक्स हो जाएगा। अब देखो sum of three angles is 180, तो आप कहोगे कि ये hundred minus x, ninety minus x, तो ये 190 माइनस टू एक्स, एक्चुअली 230, 40 भी जोड़ दो, 230 माइनस टू एक्स, ये अगर 180 के बराबर है, फाइंड आउट टू एक्स, 230 माइनस 180 कितना हो गया, 50, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, 25 degree. Very interesting question but easily done. पहले आप देखो कि भाई जो मुझे दिया हुआ है, अगर मुझे कुछ निकालना है तो कैसे निकालेंगे, वो थॉट प्रोसेस आपको हेल्प करेगा पूरा क्वेश्चन करने में आसानी से, वरना बैठ के ऐसे देखते रहोगे देखते रहोगे तो कुछ नहीं होगा। जस्ट थिंक कि भाई जो मुझे निकालना है इमीडिएटली मैं कहाँ से चल सकता हूँ, क्या क्या चाहिए, उसको निकालो, एक सेकंड में आंसर आ जाएगा। कुछ भी नहीं है इस क्वेश्चन में। सो उम्मीद करता हूँ आपको मजा आया होगा और काफी कुछ सीखने को मिला होगा इस लेसन में। Thank you, have a great day.